हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका प्रियंका Learning Classes में। Jpsc के एग्जाम में ध्यान में रखते हुए झारखंड स्पेशल की सीरीज चलाई जा रही है। इसके अंतर्गत झारखंड से रिलेटेड जितने सारे क्वेश्चन बनते हैं उस टॉपिक को करवाया जा रहा है ताकि एग्जाम में आपका कोई क्वेश्चन ना छूटे। तो चलिए हम लोग देखते हैं इससे रिलेटेड टॉपिक। तो आज का टॉपिक देखते हैं मध्यकाल एवं झारखंड। मध्यकाल का विभाजन देखते हैं तो दिल्ली सल्तनत और मुगल सल्तनत। दिल्ली सल्तनत में देखें तो 1206 से 1526 एडी और मुगल काल में 1526 से 1707 एडी है। दिल्ली सल्तनत में देखें तो गुलाम वंश 1206 से 1290 एडी, खिलजी वंश 1290 से 1320 एडी, तुगलक वंश 1320 से 1414 एडी, सैयद वंश 1414 से चौदह सौ इक्यावन एडी, लोधी वंश चौदह सौ इक्यावन से 1526 एडी। वहीं हम लोग मुगल काल की बात करें तो इसमें बाबर का 1526 से 1530 एडी, हुमायूं 1530 से 1540 एडी, 1555 से 1556 एडी। सूर्यवंश की बात देखें तो 1540 से 1555 एडी, अकबर 1556 से 1605 एडी, जहांगीर 1605 से 1627 एडी, शाहजहां 1627 से सोलह सौ उनसठ एडी, औरंगजेब सोलह सौ उनसठ से 1707 एडी। अब हम लोग पहला टॉपिक देखते हैं दिल्ली सल्तनत एवं झारखंड। इसमें पहला फैक्ट है मोहम्मद गौरी के सिपला सलार सेनापति बख्तियारुद्दीन खिलजी ने तेरहवीं शताब्दी में बंगाल अभियान के समय झारखंड आया और यहीं पर लूटपाट की। झारखंड में मुसलमानों एवं उरांव जनजाति का प्रवेश इसी अभियान द्वारा हुआ। नेक्स्ट है इल्तुतमिश और बलबन के समय नागवंशी राजा हरिकर्ण थे और वही क्षेत्र दिल्ली सल्तनत के प्रभाव से पूर्णतः मुक्त था। नेक्स्ट है अलाउद्दीन खिलजी के सेनापति मलिक छज्जू ने छोटा नागपुर पर आक्रमण कर नागवंशी राजा बेनुकर्ण को हराया, उन्हें कर देने के लिए मजबूर किया। नेक्स्ट है मोहम्मद बिन तुगलक के समय सेनापति मलिक बया संथाली स्रोत के अनुसार इब्राहिम अली ने हजारीबाग के क्षेत्र चाई चंपा को जीता और फतेह खान दौला को वह क्षेत्र समर्पित कर दिया। इस आक्रमण के समय जनरा नामक संथाल राजा चार किले में रहता था, जबकि इस अभियान के समय नागवंशी राजा हरिकर्ण थे। नेक्स्ट देखते हैं फिरोज शाह तुगलक जाजनगर उड़ीसा अभियान के समय झारखंड पर आक्रमण किया और हजारीबाग क्षेत्र जीतकर सतगावां को अपनी राजधानी बनाई। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है सैयद एवं लोधी काल में झारखंड सल्तनत सत्ता के प्रभाव से मुक्त था। यहाँ के नागवंशी राजा प्रतापगढ़ी, छत्रकर्ण, विराटकर्ण स्वतंत्र अवस्था में थे, परंतु लोधी काल में ही उड़ीसा के गजपति राजा कपिलेंद्र ने झारखंड पर आक्रमण किया और संथाल परगना और छोटा नागपुर के बड़े हिस्से को अपने अधीन कर लिया। नेक्स्ट है, इस काल में दक्कन भारत के खानदेह के राजा इब्राहिम खान द्वितीय ने झारखंड के खिलाफ सैन्य अभियान किया। इस कारण झारखंडी सुल्तान के, सुल्तानी, सुल्तान के नाम से प्रसिद्ध मिली। नेक्स्ट देखते हैं, सल्तनत काल में ही भक्ति आंदोलन के सुप्रसिद्ध संत चैतन्य महाप्रभु ने वृंदावन मथुरा जाने के क्रम के में झारखंड का दौरा किया। वे पंच परगना क्षेत्र के रुके व कई ठाकुरबाड़ी केंद्रों वैष्णव धर्म की स्थापना की, जिसका वर्णन चैतन्य चरितामृत नामक पुस्तक में मिलता है। चैतन्य महाप्रभु की यात्रा का काल चौदह सौ पचासी निश्चित होता है, अर्थात इसके समकालीन नागवंशी राजा चक्षाकर्ण चौदह सौ उनहत्तर से छियानवे ईस्वी थे। नेक्स्ट देखते हैं, सल्तनत काल के समकालीन नागवंशी राजा खिलजी वंश के शासक अलाउद्दीन खिलजी थे, सेनापति मलिक छज्जू, समकालीन नागवंशी राजा फेनु कर्ण और वेगु कर्ण है। तुगलक वंश के बारे में देखें तो मोहम्मद बिन तुगलक, फिरोज शाह तुगलक, सेनापति मलिक बया और हरिकर्ण इसके समकालीन नागवंशी राजा थे। फिरोज शाह तुगलक के सेनापति खुद स्वयं थे। लोधी वंश के बारे में देखें तो प्रताप कर्ण, छत्रकर्ण और विराट कर्ण थे। नेक्स्ट देखते हैं मुगल काल और झारखंड। बाबर मुगल वंश का संस्थापक था। संपूर्ण मुगल काल में झारखंड को खखुरा प्रदेश कहा जाता था। मुगलों के समकालीन झारखंड में दो स्थानीय शक्तियाँ सक्रिय थी। पहला पलामू चेरो वंश, दूसरा छोटा नागपुर नागवंश। नेक्स्ट देखते हैं, बाबर और हुमायूं के समय ये दोनों ही वंश अपने स्वतंत्र अवस्था में ही रही, परंतु शेर शाह शेर शाह सूरी वंश के शासक बनने के पश्चात झारखंड क्षेत्रों में मुगलों को मुगलों का आक्रमण हुआ, जिसका शिकार ये दोनों शक्तियाँ समय समय पर होती रहीं। नेक्स्ट देखते हैं, मुगलों का विजय अभियान एवं समकालीन शासक। शेर शाह के सेनापति खवास खां, चेरो के राजा महारत चेरो, अकबर में शाहबाज खां सेनापति और उसके नागवंशी राजा मधुकर शाह, मानसिंह सेनापति और चेरो के राजा भगवत राय। जहांगीर की बात देखें तो सेनापति इब्राहिम खां और नागवंशी दुर्जन शाह, अफजल खां के चेरो के राजा अनंत राय, सहबल राय। नेक्स्ट देखते हैं, शाहजहां शाइस्ता खां और तेज राय प्रताप राय थे। औरंगजेब के समय दाऊद खान थे और राजा साहब राय सेनापति। नेक्स्ट देखते हैं, शेर शाह के सेनापति खवास खां ने पलामू के चेर राजा महारत चेरो को पराजित किया तथा प्रसिद्ध सफेद हाथी श्याम सुंदर अपने हाथ में ले लिया। इस अभियान में दरिया खां ने खवास खां का मदद की। माना जाता है कि शेर शाह अपने सैनिकों के प्रशिक्षण के लिए पलामू क्षेत्र में अक्सर सैन्य अभियान करता था। नेक्स्ट देखते हैं, शेर शाह अपने बंगाल अभियान के लिए।
झारखंड से होकर गुजरने वाले तेलियागढ़ मार्ग राजमहल पहाड़ी के बीच प्रयोग करता था। नेक्स्ट है, शेर शाह के इस अभियान का वर्णन अहमद यादगार की पुस्तक तारीख ए शाही और अब्बास खां शेरवानी की पुस्तक तारीख ए शेरशाही में प्राप्त होता है। नेक्स्ट देखते हैं, अकबर के दो सेनापति ने झारखंड के विरुद्ध अभियान किया। पहला है पंद्रह सौ नवासी में बिहार सूबेदार मानसिंह ने चेरो राजा भागवत राय रणपत चेरो को पराजित किया। इसके पश्चात सिंहभूम मानभूम का क्षेत्र जीता और मानभूम में पंचेत किला का निर्माण किया। साथ ही पाड़ा एवं तेलकुपी के मंदिरों का जीर्णोद्धार कराया था। मानसिंह ने राजमहल क्षेत्र को भी जीता और राजमहल साहबगंज को अपनी राजधानी बनाया। साथ ही बरकोटा महल वाले नगरों को अकबर का नाम दिया गया है। नेक्स्ट देखते हैं, अकबर के समय शाहबाज खां ने नागवंशी राजा मधुकर शाह को पराजित किया, करद करदाता राज्य बनाया। नेक्स्ट है, अकबर कालीन आक्रमणों के वर्णन अबुल फजल की पुस्तक अकबरनामा से प्राप्त होती है। जहांगीर का समकालीन नागवंशी राजा दुर्जन शाह थे। जहांगीर के सेनापति इब्राहिम खान ने सोलह सौ पैंसठ में दुर्जन शाह को पराजित किया, जिसके बाद उसे 12 वर्ष तक ग्वालियर के किले में बंदी बनाकर रखा गया। महावत खां को इस विजय के उपरांत पुरस्कार स्वरूप फांत जंग की उपाधि चार हजारी मनसब प्राप्त हुआ। किसे हुआ? तो महावत खां को। बाद में हीरे के पारखी होने के कारण दुर्जन शाह को शाह की उपाधि दी गई और कैद से मुक्त कर दिया गया। नेक्स्ट है, दुर्जन शाह ने जहांगीर को छह हजार रुपये वार्षिक कर देना स्वीकार किया। नेक्स्ट है, जहांगीर के समकालीन चेरो राजा अनंत राय सहबल राय थे। अजबल खान ने चेरो राजाओं के खिलाफ कई सैन्य अभियान किए और उसके अधीनता स्वीकार करने के लिए बाध्य किया। जहांगीर ने सहबल राय को गिरफ्तार कर दिल्ली में हिंसक पशुओं से लड़ाया, जिसके उनकी दर्दनाक मौत हो गई और मुगली चेरो संबंध अत्यंत बिगड़ गए। नेक्स्ट है, जहांगीर के शासनकाल में आने वाले विदेशी यात्री वर्नियर और टेबनियर के खुखरा प्रदेश में मिलने वाले हीरो का हीरो का चलन अपनी यात्रा वृत्तांत में किया है। नेक्स्ट देखते हैं, शाहजहां के समकालीन चेरो राजा तेज राय एवं प्रताप राय हुए। इनके खिलाफ शाइस्ता खान ने सोलह सौ बयालीस में अभियान किया और प्रताप राय को पराजित कर अस्सी हजार रुपये वार्षिक नजराना वसूला। पुनः सोलह सौ तैंतालीस में जबरदस्त खां के के पलाम पर आक्रमण कर प्रताप राय के साथ सीधे की, जिसके तहत प्रताप राय को मुगलों की मनसबदारी जमींदारी दी गई। नेक्स्ट, शाहजहां के समय मुगलों ने मानभूम क्षेत्र पर भी विजय प्राप्त की तथा पंचेत के राजा को कर देने के लिए बाध्य किया गया।
नेक्स्ट देखते हैं, औरंगज़ेब के समकालीन नागवंशी राजा रघुनाथ शाह हुए, जो अत्यंत धार्मिक एवं दानी स्वभाव के व्यक्ति थे। इनके बाद राम शाह राजा बने। इस दौरान मुगल व नागवंशी राजाओं के बीच मधुर संबंध रहे। नेक्स्ट है, औरंगज़ेब के समय दाऊद खान ने चेरो राजा साहब के साथ 1660 में औरंगा का युद्ध लड़ा, जिसमें राजा साहब पराजित हुए, परंतु व्यापक दबाव के बावजूद इस्लाम धर्म ग्रहण नहीं किया। यहाँ तक कि जब पलामू में ही कुंडा के राजा चुनराव ने औरंगज़ेब के समय के दबाव में जब इस्लाम धर्म ग्रहण कर लिया तो चेरो राजाओं ने उसकी हत्या कर दी। नेक्स्ट फैक्ट है, इस विजय के पश्चात दाऊद का पलामू किले के रहने लगा तथा पलामू विजय की स्मृति में एक मस्जिद का निर्माण भी कराया। नेक्स्ट है, स्थानीय प्रशासन को नियंत्रित करने के लिए औरंगज़ेब ने मनकली खां को पलामू का हवलदार नियुक्त किया। अब हम लोग देखते हैं महत्वपूर्ण तथ्य। झारखंड में धनबाद एक ऐसा क्षेत्र था जो मुस्लिम आक्रमण से बचा रहा। नेक्स्ट है, मुगल काल में झारखंड को कुकरा खोखरा प्रदेश कहा जाता था। नेक्स्ट है, जहांगीर ने अपनी आत्मकथा तुजुके जहांगीरी में शंख नदी के आसपास मिलने वाले हीरे और उनसे चुने गए तरीकों का विस्तृत वर्णन किया है। नेक्स्ट है, मुगल काल साहित्य में नागवंशी राजाओं को जमींदार ए खां आलमा, हीरा खान का मालिक कहा गया है। नेक्स्ट है, मुगल कालीन ऐतिहासिक स्रोतों में देखा जाए तो अकबर का इतिहास अकबरनामा में, जहांगीर का इतिहास तुजुके जहांगीर में और औरंगज़ेब का इतिहास आलमगीरनामा पुस्तक से प्राप्त होता है। नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं, उत्तर मुगल काल एवं झारखंड। इसका फैक्ट है, औरंगज़ेब के बाद निधन के बाद उत्तर मुगल काल का आरंभ हुआ। इस काल में नागवंशी एवं चेरो दोनों के राजा अपनी स्वतंत्रता अपनाए, परंतु फर्रुखसियर के समय बिहार सूबेदार सरबुलंद खान ने खुखरा प्रदेश में विजित किया तथा समकालीन नागवंशी राजा राम शाह को पराजित किया। राम शाह के निधन के बाद यदुनाथ शाह शासन बने और मुगलों के भय को दोसाई की जगह पालकोट में अपनी राजधानी बनाई। नेक्स्ट है, उत्तर मुगल काल में ही झारखंड में मराठा सेनापति भास्कर राव पंडित ने झारखंड पर आक्रमण किया। मराठों के आक्रमण नागवंशी शासक श्याम सुंदरनाथ शाह के काल से आरंभ होता है। नेक्स्ट है, इतिहासकार जे एच हैविट के अनुसार भोसले परिवार की राजधानी नागपुर के आधार पर ही खुखरा प्रदेश को छोटा नागपुर कहा जाने लगा। नेक्स्ट है, उत्तर मुगल काल में हिदायत अली खान ने हुसैनाबाद और हैदरनगर की स्थापना की थी। नेक्स्ट है, 1740 में बंगाल सूबेदार अलीवर्दी खां के समय हिदायत अली खां ने रामगढ़ राजा विष्णु सिंह को पराजित कर रामगढ़ क्षेत्र से लगान की वसूली की। नेक्स्ट टॉपिक हम लोग देखते हैं झारखंड के क्षेत्रीय राजवंश। क्षेत्रीय राजवंश में छोटा नागपुर में मुंडा राजवंश और नागवंश है, पलामू में रक्सौल वंश और चेरो वंश, धनबाद में मानभूम राजवंश, पंचेत राज, सिंहभूम में धालभूम राजवंश, सिंहवंश, रामगढ़ में सिंहवंश, अन्न, कुंडा, खंडगिरा, सोनपुर आदि। नेक्स्ट देखते हैं क्षेत्रीय राजवंश का मानचित्र यहाँ पे है, इसे हम लोग देखते हैं।
किनारे में उटारी, सोनपुरा, हुसैनाबाद, पलामू, देवगांव, पलामू राज्य में ये सब है। केंद्रीय राज, केंद्रीय चतरा, चौपारण, चाय राज, चाईबास, ये सब हम लोग इसका चित्र देख सकते हैं। इसके तहत हम लोग मुंडा राजवंश को देखते हैं। झारखंड में मुंडा जनजाति का प्रवेश छह सौ बीसी में माना जाता है। आरंभ में मुंडा जनजाति को स्थानीय जनजाति जैसे असुर, बिरहोर, बिरिजिया के संघर्ष करना पड़ा और इस संघर्ष में सफल होने के बाद मुंडाओं ने अपनी जनजातीय शासन पद्धति को जन्म दिया। उसे खुटकुत्ती प्रथा या पढ़ा पंचायत प्रथा कहा जाता है। नेक्स्ट है, मुंडा झारखंड के प्रथम जनजाति थे जिन्होंने राज्य निर्माण के प्रक्रिया को आरंभ किया। नेक्स्ट है, मुंडा जनजाति के प्रसिद्ध आदि पुरुष रिसा मुंडा में राज्य निर्माण का प्रक्रिया शुरू की और अपने द्वारा अस्थायी अपने द्वारा स्थापित राज्य का नाम सुतिया नागखंड रखा और इस राज्य के प्रथम राजा सुतिया पहान को नियुक्त किया। नेक्स्ट देखते हैं, सुतिया पहान का राज सात गढ़ और इक्कीस परगना में विभाजित था। इसमें हम लोग देखते हैं गढ़ का नाम और आधुनिक पहचान। लोहागढ़ का नाम लोहरदगा, पालूनगढ़ का पलामू, सिंहगढ़ का सिंहभूम, मानगढ़ का मानभूम, धनबाद, सूरजगुड़ा गढ़ का सुरगुजा गुजा जिला छत्तीसगढ़, कौशलगढ़ और हजारीबाग था। नेक्स्ट देखते हैं, सुतिया पाहन के उत्तराधिकारी राजा मंदरा हुए, जिसे मुंडा राजवंश के अंतिम राजा भी कहा जाता है। मंदरा मुंडा कोई अपनी प्राकृतिक उत्तराधिकारी नहीं था और उन्होंने फनीस मुकुट राय को गोद लिया। फनीस मुकुट राय द्वारा स्थापित राज्य नागवंश कहलाता है। नेक्स्ट है, रिसा मुंडा राज्य गठन के आरंभ करता है। सुतिया नागखंड राज्य की स्थापना सुतिया पहान प्रथम राजा बना। सात गढ़ है, लोहागढ़, हजार हजारगढ़, पलानूगढ़, मानभूम, सिंहभूम, कौशलगढ़, सुराजगढ़। सात गढ़ है, इक्कीस परगना में विभक्त है। इक्कीस परगना में है ओमदहा, दोईसा, खसुरा, सुरगुजा, सरपुर, गंगापुर, पोईराट, गिरगा, बबुरा, लचरा, बिरसा, सोनपुर, बलखेरादास, बेलसिंह, तयार, तमार, लोहाडी, सरगिज, उदयपुर, बोनाई, गोरख और चमगा मगर। नेक्स्ट देखते हैं नागवंश के बारे में। फनीस मुकुट राय नागवंश के संस्थापक फनीस मुकुट राय थे, जिन्हें नागवंश के आदि पुरुष कहा जाता है। इन्होंने चौंसठ एडी प्रथम सदी में नागवंशी राज्य की स्थापना की, सितिया राजधानी बनाया। नेक्स्ट है, इनका विवाह पंचेत राज के गंगोवंशी क्षेत्रीय यहाँ हुआ और पंचेत राज के सहायता से इन्हें कोंझा राज को पराजित कर अपने अधीन किया। नेक्स्ट है, इन्होंने अपने शासनकाल में बाहरी लोगों को झारखंड क्षेत्र में आने के लिए आमंत्रित किया और बनारस से आए भावराज श्रीवास्तव को अपना दीवान नियुक्त किया। इस कारण झारखंड की संस्कृति में पहली बार गैर आदिवासी समाज सदान मूलवासी का विस्तारीकरण हुआ। नेक्स्ट है, फनी मुकुट राय ने सितिया में एक सूर्य मंदिर का भी निर्माण कराया। इसके अलावा जगन्नाथपुर पुरी से आने वाले एक पंडे के द्वारा ठाकुरबाड़ी में एक मूर्ति की स्थापना भी करवाई तथा उस पंडे को सोहरदा व महूगांव नामक गाँव देकर यहाँ बसाया। नेक्स्ट देखते हैं फनी मुकुट राय की जन्म की कहानी। एक कथानक के अनु, कथानक के अनुसार झारखंड को विष्णु पुराण के नागद्वीप कहा जाता था। यह क्षेत्र नाग जाति के लिए प्रसिद्ध था। नाग संभवतः असुरों की एक शाखा थी। महाभारत युद्ध में नाग जाति कौरवों के साथ लड़ी और पराजित हुई। फिर प्रतिशोध वंश पांडव कुल रक्षक परीक्षित की हत्या कर दी, जिस कारण पांडवों ने संपूर्ण जन नाग जाति के विनाश का प्रण किया। इसी क्रम में पुंडरीक नामक नाग ब्रह्मा की कुर्सी से लपेटकर उसकी रक्षा की और फिर बनारस में मानव रूपी अवतरित हुआ। बनारस में एक ब्राह्मण से शिक्षा ग्रहण करने के दौरान उनकी पुत्री पार्वती से इन्हें प्रेम किया और पुरी जाने के क्रम में सुतियांबे के निकट पार्वती और पुंडरीक को एक पुत्र हुआ। इस दौरान पार्वती का निधन हो गया। पुंडरीक नाग के बच्चे की रक्षा की, परंतु जब बच्चा मदरा मुंडा के संरक्षण में चला गया तो पुंडरीक ने अपने देह का परित्याग किया। इसी कारण कई प्राचीन ग्रंथों में झारखंड को पुंडरीक प्रदेश कहकर संबोधित किया गया है। नेक्स्ट देखते हैं नागवंश का स्थापना काल। ये होगा नागवंशावली आदि के अनुसार कली संवत इकतीस सौ पैंसठ तदनुसार एक सौ इक्कीस विक्रमार्ध यानी कि चौंसठ ईस्वी में यहाँ नागवंशियों का प्रवेश हुआ। संवत अठारह सौ चौवालीस में दीपनाथ शाहदेव द्वारा दिए गए उल्लेखित कुर्सीनामा के अनुसार उस समय उनके सत्तावनवीं पीढ़ी चल रही थी। शासन अवधि में सत्रह सौ चार वर्ष बीत रहे थे। अतः नागवंशी राजाओं का राज्यारंभ अठारह सौ चौवालीस से सत्रह सौ चार यानी कि एक सौ चालीस संवत यानी तिरासी ईस्वी में हुआ था। नेक्स्ट ऐतिहासिक स्रोत के अनुसार फनी मुकुट राय उन्नीस वर्ष की अवस्था में राजा बने थे, अर्थात ऐसे में उनका जन्म चौंसठ ईस्वी सन हुआ। इसी कारण कई पुस्तकों में नागवंश की स्थापना चौंसठ ईस्वी सन प्रथम सदी को दर्शाया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं फनी मुकुट राज्य के उत्तराधिकारी शासक मुकुट राय। फनी मुकुट राय के उत्तराधिकारी थे। इनके पश्चात मदन राय राजा बने। प्रताप राय जिन्होंने सुतियांबे की जगह स्वर्णरेखा नदी के तट पर स्थित चुटिया को अपने राजधानी घोषित किया। यह समुद्रगुप्त का समकालीन था और इसके काशी तथा दूसरे देश के लोगों को लाकर अपने राज्य में बसाया। नेक्स्ट देखते हैं गजघट राय। इसका शासनकाल आठ सौ उनहत्तर उनहत्तर से उन्नीस सौ पाँच ईस्वी में इसमें गुमला के घाघरा थाना स्थित हापा मुनि गाँव में महामाया मंदिर की स्थापना करवाई। इसी के शासनकाल में गुमला में चैनपुर में निकट टांगीनाथ का मंदिर में भी स्थापित हुआ। नेक्स्ट है भीमकर्ण। इसकी व्याख्या है नागवंश के प्रथम राजा थे जिन्होंने राय की जगह कर्ण की उपाधि ली। तो छोटा नागपुर क्षेत्र के करुचुपी नरेश लक्ष्मी लक्ष्मी कर्ण से प्रभाव या नागवंशियों से मित्रता का प्रतीक है। इन्होंने चूटिया की जगह खुखरा को अपनी राजधानी बनाई तथा यहाँ भीम सागर झील का निर्माण किया। इन्होंने सुरमा पलामू के हेहवंशी रक्सौल राजा के साथ बड़वा का युद्ध की लड़ा, जिसमें रक्सौल राजा पराजित हुए। भीम कर्ण के रक्सौल क्षेत्र में लूटपाट की तथा वासुदेव राय की एक मूर्ति की प्राप्ति की। नेक्स्ट देखते हैं शिवदास कर्ण। इनका शासनकाल तेरह सौ सड़सठ से तेरह सौ नवासी ईस्वी के बीच है। इस समय गुमला के घाघरा स्थित हामपुनी मंदिर में भगवान विष्णु का प्रतिमा प्रसिद्ध मराठा ब्राह्मण और राजगुरु सियानाथ देव की सहायता से स्थापित किया गया। नेक्स्ट देखते हैं प्रताप कर्ण के बारे में। यह लोधी वंश के समकालीन राजा थे। इनके शासनकाल में नागवंशियों के अधीन रहने वाले तमार के घटवाल राजाओं ने विद्रोह किया था। नागवंशियों की राजधानी खुखरागढ़ को घेरा घेर कर इन्होंने घटवालों की पराजित किया। विजय पश्चात कर्ण ने बाघदेव की कर्णपुरा परगना का राजा बनाया गया, जिससे रामगढ़ राजवंश की नींव पड़ी। नेक्स्ट देखते हैं छत्र कर्ण लोधी वंश के समकालीन थे। कोराम्बे में रक्सौल राजाओं और नागवंशियों के बीच भीषण संघर्ष होने के कारण कोरम्बो को झारखंड का हल्दी घाटी कहते हैं। चौदह सौ तिहत्तर ईस्वी में छत्र कर्ण को गुमला के कोरम्बो में विष्णु की मूर्ति स्थापित की गई। नेक्स्ट है दुर्जन शाह। यह जहांगीर का समकालीन था। इन्हें दोईसा में अपनी राजधानी बनाई। दोईसा तीनों ओर पहाड़ों से एक और दक्षिणी कोयल नदी से घिरा हुआ था। साथ ही यहाँ कई सुंदर भवनों के साथ साथ नवरत्नगढ़ नामक महल निर्मित कराए। यह महल पाँच मंजिला था और महल के चारों ओर गहरी खाई थी जिसमें जल भरा रहता था। महल की लंबाई चौड़ाई बयालीस मीटर थी तथा इसकी दीवार तैंतीस इंच मोटी थी। इस महल में वह मुगलों की भांति झरोखा दर्शन करता था। ये हीरा के पारखी व्यक्ति थे। इसे जहांगीर के सेनापति इब्राहिम खान ने पराजित कर ग्यारह वर्षों तक ग्यारह वर्ष तक बंदी बनाया। बाद में छः हजार रुपये वार्षिक कर देने के बदले इसे मुक्त कर दिया और इसे शाह की उपाधि भी दी। हालाँकि शाह की उपाधि इस हीरा के पारखी होने के कारण मिली थी। नेक्स्ट है एनी शाह। इन्होंने सोलह सौ इक्यानवे में रांची की जगन्नाथपुर में प्रसिद्ध जगन्नाथ मंदिर का निर्माण कराया। साथ ही स्वर्णरेखा नदी के समीप सतरंजी ने अपनी नई राजधानी स्थापित की। नेक्स्ट देखते हैं रघुनाथ शाह के बारे में। तो औरंगजेब के समकालीन थे, अत्यंत धार्मिक व दानी स्वभाव के व्यक्ति थे। इन्होंने रांची में स्थित बोरैया में मदन मनदन मोहन मंदिर और रांची में स्थित चुटिया में राम सीता मंदिर का निर्माण कराया। राम सीता मंदिर के निर्माण में हरि ब्रह्मचारी की मुख्य भूमिका निभाई। नेक्स्ट है उदयनाथ शाहदेव। इसे पालकोट की जगह रातूगढ़ की राजधानी बनाई। रातूगढ़ नागवंशी राजाओं का अंतिम राजधानी तथा क्रम से आठवीं राजधानी थी। नेक्स्ट है चिंतामणि शरण नाग शाहदेव नागवंश के अंतिम राजा हुए। आज़ादी के बाद जमींदारी उन्मूलन प्रक्रिया के तहत इस राजवंश का अंत हो गया।
नेक्स्ट देखते हैं नागवंशी राजाओं की राजधानी एवं क्रम। तो राजधानी सुतियाम्बे का राजा फनी मुकुट राय, इसका शासन वर्ष चौंसठ से चार सौ अंठावन एडी। नेक्स्ट है चोटिया या इसके राजा प्रताप राय, इसका शासन वर्ष तीन सौ सात से तीन सौ चौंतीस एडी। खुखरा के बारे में देखें तो इसके राजा भीमकर्ण और शासनकाल दस सौ उनासी से ग्यारह सौ तेरह तेरह एडी। दोईसा के बारे में देखें तो इसके दुर्जन शाह इसके राजा थे और शासन वर्ष पंद्रह सौ चौदह से पंद्रह सौ बत्तीस एडी। सतरंगी के देखें तो इसके राजा एनी शाह थे। नेक्स्ट है पालकोट, इसके राजा यदुनाथ थे और यह सत्रह सौ सात से सत्रह सौ पच्चीस एडी तक था। पालकोटा वोरा के बारे में देखें तो इसके राजा जगन्नाथ शाह और इसका शासन वर्ष 1821 से अठारह सौ अड़सठ एडी। रातूगढ़ के बारे में देखें तो उदयनाथ शाहदेव है, ये अठारह सौ अड़सठ से उन्नीस सौ उनहत्तर एडी तक था। नेक्स्ट टॉपिक है पलामू का रक्सौल वंश। पलामू के स्थापित होने वाला पहला राजवंश था। रक्सौल खुद को राजपूत कहते थे। इनको दो शाखाओं थी, देवगन और कुंडलवा। नेक्स्ट है इसके राजनीतिक गतिविधियों के केंद्र पलामू में ज़्यादा वर्तमान छत्तीसगढ़ को सुरगुजा क्षेत्र था। रक्सौलों के समय कोरबा गोंड और खरवार जनजातियों की बहुलता था, जिसमें सर्वाधिक संख्या खरवारों की थी और इस समय खरवार का राजा का नाम प्रताप धवल मिलता है। नेक्स्ट है सोलहवीं सदी में चेरो राजाओं ने रक्सौल को पराजित कर दिया और पलामू क्षेत्र में अपना आधिपत्य कायम कर लिया। नेक्स्ट देखते हैं पलामू के चेरों के वंश। चेर राजवंशों का उदय मुख्य रूप से पलामू क्षेत्र में हुआ। इन्होंने रक्सौल वंश को पराजित कर इस क्षेत्र में अपना प्रभुत्व कायम किया था। चेरो राजवंश का इतिहास मुगल के इस्लामीकरण के विरुद्ध सशस्त्र विद्रोह के रूप में देखा जाता है। आधुनिक पलामू के निर्माता होने का श्रेय इन्हें दिया जाता है। इस राजवंश के प्रमुख राजा निम हुए भगवत राय। इन्हें पलामू के चेरो वंश की स्थापना की। नेक्स्ट है महाजत चेरो। इसकी शासनकाल में शेर शाह की सेनापति खवास खां ने चेरो के ऊपर आक्रमण किया तथा चेरो राजाओं को पराजित कर इन्होंने सुप्रसिद्ध सफेद हाथी श्याम सुंदर अपने साथ ले गया। नेक्स्ट है अनंत राय। इसके समय जहांगीर के सेनापति अफजल खान ने चेरो राजाओं के खिलाफ सैन्य अभियान किया था। नेक्स्ट है सहबल राय। इसके शासनकाल में चेरो वंश का व्यापक विस्तार हुआ और चेरो राज सड़क ए आजम जीटी रोड के साथ हजारीबाग के चौपारण का विस्तृत हो गया था। सहबल राय को बाद में गिरफ्तार कर शेर के पिंजरे में बंद कर दिया गया, जहां उन्हें दर्दनाक मौत मिली। नेक्स्ट है प्रताप राय। यह चेरो वंश के शक्तिशाली राजाओं में से एक है। यह शाहजहां के समकालीन थे। इन्होंने पुराना पलामू किला निर्माण कराया था। सोलह सौ बयालीस ईस्वी में प्रताप राय को मुगल सूबेदार शाइस्ता खान ने पराजित कर अस्सी हजार रुपये लगान वसूला, परंतु सोलह सौ चौवालीस ईस्वी में इनकी मुगलों से संधि हो गई। प्रताप राय को एक हजारी मनसब प्रदान किया गया तथा बदले में प्रताप राय ने मुगलों को एक करोड़ दाम की वार्षिक रकम देना स्वीकार किया। नेक्स्ट है तेज राय शाहजहां के समकालीन थे। शाहजहां के सेनापति शाइस्ता खान ने इसे पराजित किया था। नेक्स्ट है मेदिनी राय चेरो वंश के महानतम राजा इनके शासनकाल में सोलह सौ अंठावन से सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी था। यह औरंगज़ेब के समकालीन थे। इन्होंने नया पलामू किला निर्माण कराया। इसके शासनकाल में चेरो राजवंश का स्वर्णयुग कहलाता है। साथ ही मेदिनी राय ने न्यासी राजा भी कहते हैं। मेदिनी राय ने नागवंशी राजा रघुनाथ शाह के समय इनकी राजधानी दोईसा पर आक्रमण किया और नौ रतनगढ़ के विशाल प्रस्तर दरवाज़ा उखाड़कर अपने पलामू किले में लगवाया, जिसे वर्तमान में नागपुर दरवाज़ा कहा जाता है। इसके शासनकाल में पलामू आर्थिक संपन्नता युक्त हुआ। पलामू में पशुपालन के विकास के कारण एक कहावत प्रचलित हुई, धनी धनी राजा मेंदिया, घरे घरे बाजे हैं मथनिया। 1660 में औरंगज़ेब सेनापति दाऊद का मेदिनी राय को पराजित किया, जिसके बाद मेदिनी राय सुरगुजा भाग गए, जबकि दाऊद खां पलामू दोनों किले पर अधिकार कर पुराने किले में सोलह में एक मस्जिद का निर्माण किया। मेदिनी राय मुगलों के व्यापक दबाव के बावजूद इस्लाम धर्म ग्रहण करने का इनकार कर दिया तथा जब औरंगज़ेब का पलामू फौजदार मनकली खां सोलह सौ छियासठ में वापस लौट गया तो उन्हें पलामू पर पुनः अधिकार कर लिया। इस अभियान के दौरान जब कुंडा के राजा चुनराव ने इस्लाम धर्म स्वीकार कर दिया तो चेरो राजाओं ने उनकी हत्या भी कर दी। नेक्स्ट है साहब राय। मुगल कालीन पुस्तक आलमगीरनामा और पादशाहनामा के अनुसार 1660 में औरंगा का युद्ध औरंगज़ेब सेनापति दाऊद खान साहब राय के बीच लड़ा गया, जिसमें साहब राय पराजित हुए और जंगलों में शरण लिया। नेक्स्ट है रंजीत राय। इन्हें मुगल सूबेदार इब्राहिम खान ने एक लाख चालीस हज़ार वार्षिक कर के बदले पलामू की गद्दी पर बैठाया, किंतु इनके चचेरे भाई जया किशन ने इसे पदच्युत कर दिया। जय किशन राय। जय किशन राय ने रामगढ़ राजा दलेल सिंह के साथ मिलकर नागवंशियों से टोरी का क्षेत्र जीत लिया, परंतु दलेल सिंह द्वारा रंजीत राय ने परिवार के संरक्षण देने के कारण जय किशन से रामगढ़ का आक्रमण कर कर दिया, जिसे दलेल सिंह मारे गए। नेक्स्ट टॉपिक है धनबाद मानभूम का मानवंश। तो पहला फैक्ट है हजारीबाग के प्राप्त दूध पानी शिलालेख से मानभूम राजवंश का इतिहास मिलना आरंभ होता है। फिर चौदहवीं सदी में धनबाद में कवि गंगाधर द्वारा लिखा गया गोविंदपुर शिलालेख से इसकी पुष्टि होती है। नेक्स्ट है इस अभिलेखों के अनुसार मान राजवंश मानभूम एक हजारीबाग क्षेत्र में फैला हुआ था। नेक्स्ट है इस वंश के राजाओं ने सबर जनजाति की महिलाओं पर घोर अत्याचार किया, परिणामतः सबर जनजाति मानभूम क्षेत्र छोड़कर पंचेत क्षेत्र में चली गई। नेक्स्ट है मानभूम राजाओं के काल में ही दसवीं सदी में भूमि स्वराज आंदोलन चलाया गया था। नेक्स्ट है धनबाद का पंचेत राज मानभूम अर्थात धनबाद का यह सर्वजन सर्वाधिक शक्तिशाली राज्य था। यहाँ के राजा का राज्य चिन्ह कपिला गाय का पूंछ अर्थात चंवर था। साथ ही यहाँ के राजा गौवंशी राजा कहलाते थे। नेक्स्ट है, मध्यकाल में पंचेत राजा वीर नारायण सिंह को मुगलों पर पराजित कर दिया। मुगलों को कर वृद्धि और तबाही के तबादी के कारण पंचेत राजाओं ने अधिक दुर्गम और सुरक्षित स्थान के तौर पर झालदा में अपनी राजधानी बनाई थी। नेक्स्ट है, सिंहभूम का डालभूम क्षेत्र। ऐतिहासिक स्रोतों के अनुसार सिंहभूम के डालभूम क्षेत्र में डाल वंश का शासन था, जहाँ व्यापक रूप से नरबलि का प्रचलन था। नेक्स्ट है, सिंहभूम का सिंह वंश। सिंहभूम के नामकरण के पीछे दो तर्क दिए जाते हैं। पहला, हो जनजाति के अनुसार हो समुदाय के प्रमुख देवता सिंगा बोंगा के नाम पर इस क्षेत्र का नाम सिंहभूम रखा गया। दूसरा है, सिंह वंश के पारिवारिक इतिहास ग्रंथ वंश प्रभा लेखक के अनुसार इस क्षेत्र में सिंह वंश के दो शाखाओं ने शासन किया, जिसके आधार पर इस क्षेत्र को सिंहभूम कहा गया। इस वंश के शासन राजस्थान के राठौर राजपूत के वंशज थे। पहला सिंह वंश का प्रथम शाखा, इसकी स्थापना आठवीं सदी में हुई और इसके संस्थापक काशीनाथ सिंह थे। इस राजवंश में तेरह राजाओं ने शासन किया। आरंभ में यह छोटा नागपुर के नागवंशी राजाओं की अधीनता स्वीकार की, परंतु बाद में स्वतंत्र सत्ता चलाने लगे। नेक्स्ट है सिंह वंश का दूसरा शाखा। इस वंश की स्थापना 1205 में दर्प नारायण सिंह के द्वारा किया गया। इसके पश्चात इस वंश की युधिष्ठिर, काशीराम सिंह, अच्युत सिंह और जगन्नाथ सिंह जैसे राजा, जिसमें काशीराम सिंह ने पोरहट को राजधानी केंद्र के रूप में विकसित किया। साथ ही इन्होंने पोहर देवी सिंह वंश की कुल देवी के रूप में स्थापित किया। नेक्स्ट है अर्जुन सिंह प्रथम को बनारस के तीर्थ यात्रा कर लौटते समय इन्हें बंदी बनाकर कटक उड़ीसा ले गए, परंतु बाद में छोड़ दिए। नेक्स्ट है जगन्नाथ सिंह द्वितीय के काल में इसके अत्याचारों से तंग आकर भूइया जनजातियों को लोगों ने विद्रोह किया। नेक्स्ट टॉपिक है रामगढ़ राज्य में सिंह वंश। सोलह तेरह सौ अड़सठ ईस्वी में बागदेव सिंह के रामगढ़ राज्य की स्थापना की। नेक्स्ट है बागदेव सिंह आरंभ में नागवंशी शासकों के अधीन थे, परंतु बाद में नागवंशी राजाओं के मतभेद होने पर स्वतंत्र राज्य की स्थापना की। इस वंश के राजाओं ने अपने राज्य की सुरक्षा के लिए समय समय पर छह राजधानी केंद्रों को विकसित किया। इसकी प्रथम राजधानी सिंसिया और अंतिम राजधानी पद्मा थी। राजधानी और संस्थापक सिंसिया बागदेव सिंह थे। उर्दा है और बादम का हेमंत सिंह, रामगढ़ के दलेल सिंह, इचाक के तेज सिंह, पद्मा का ब्रह्मदेव नारायण। नेक्स्ट टॉपिक है खरगडीहा राजवंश। इसकी स्थापना पंद्रहवीं शताब्दी के हजारीबाग क्षेत्र में हंसराज देव ने किया था। हंसराज देव मूलतः दक्षिण भारत के ब्राह्मण थे और इन्होंने उत्तर भारतीय ब्राह्मणों के साथ वैवाहिक संबंध स्थापित किया। हंसराज देव ने हजारीबाग के बंदावत जाति को पराजित कर खरगडीहा राज में स्थापित किया था। अन्य राजवंश है कुंडा राज रियासत हजारीबाग के स्थित था। सोनपुर रियासत पलामू में स्थित था।
आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को एक दो बार सुन लें ताकि आपका रिवीजन हो जाए और यहाँ से कोई क्वेश्चन एग्जाम में है तो न छूटे। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you.